Nirvaan Shatakam आद्य गुरु शंकराचार्य द्वारा रचित। भगवान शिव हैं कैसे, भगवान शिव का स्वरूप क्या है, भगवान शिव अंतर से कैसे हैं, बाहर से कैसे हैं, आद्य गुरु शंकराचार्य हम सभी को इस चीज से अवगत कराना चाहते हैं। बंधुओं, हमने sanskrit में बहुत बार nirvaan shatakam पढ़ा होगा, nirvaan shatakam सुना होगा। कभी कभी ऐसा आपको विचार नहीं आया कि ये बोला क्या गया है? जो sanskrit के विद्वान हैं वो तो समझते ही होंगे इस चीज़ को, लेकिन जो हम जैसे मूढ़ हैं वो sanskrit में पढ़ लिया लेकिन नहीं मालूम पड़ता हमने क्या पढ़ा है। भगवान आद्य गुरु शंकराचार्य ने भगवान महादेव के लिए क्या बोला है इस nirvaan shatakam में, आइए उसको हम हिंदी में सुनते हैं। और यदि इस वीडियो को आप ईयरफोन लगा करके सुनेंगे तो आपको बहुत आनंद आएगा। पूरा सुनिए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको कैसी अनुभूति हुई। nirvaan shatakam. न मैं मन हूं, ना बुद्धि, ना अहंकार और ना ही स्मृति। न मैं कान हूं, न त्वचा हूं और ना नाक ही हूं और ना ही आंखें। न मैं अंतरिक्ष हूं, न पृथ्वी हूं, ना अग्नि, ना जल और ना ही पवन। मैं चेतना और आनंद का स्वरूप हूं। मैं अनंत शिव हूं। न मैं सांस हूं, न ही पंचवायु। न तो मैं शरीर के साथ अवयव हूं, न ही पांच आवरण हूं। न मैं वाणी हूं, न हाथ और न पैर ही हूं। मैं चेतना और आनंद का रूप हूं। मैं अनंत शिव हूं। न मुझे घृणा है, न आसक्ति है, न लोभ है और न ही मोह है। न ही मुझ में गर्व है और न ही ईर्ष्या की भावना है। मैं धर्म, अर्थ, काम और मुक्ति इन सब से परे हूँ। मैं चेतना और आनंद का स्वरूप हूँ। मैं अनंत शिव हूँ। मैं पुण्य, पाप, सुख और दुख इन सब से परे हूँ। मैं मंत्र, तीर्थ, वेद और यज्ञ इन सबसे भी परे हूँ। न तो मैं कोई अनुभवी हूँ और न ही कोई अनुभव हूँ। मैं चेतना और आनंद का रूप हूँ। मैं अनंत शिव हूँ।
न तो मुझे मृत्यु का भय है और न ही जाति भेद का। न तो मेरे माता पिता हैं और न ही मेरा जन्म हुआ है। न मेरे संबंधी हैं, न कोई मित्र और न ही कोई गुरु या शिष्य। मैं चेतना और आनंद का स्वरूप हूँ। मैं अनंत शिव हूँ। मेरा कोई विकल्प नहीं है और मेरा कोई भी रूप नहीं है। मैं सभी में अंतर्निहित हूँ और सभी इंद्रियों में हूँ। न मुझे किसी में लगाव है और ना ही उससे मुक्त हूँ। मैं चेतना और आनंद का स्वरूप हूँ। मैं अनंत शिव हूँ। शिवोहम शिवोहम शिवोहम। मैं अनंत शिव हूँ, अनंत शिव हूँ, अनंत शिव हूँ। आद्य गुरु द्वारा रचित Nirvaan Shatakam.